मुबाईर ईवालेट कंपनी पेटियम को रोजाना करीब 11 करोड रुपए का घाटा हो रहा है मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पिछले फाइनेंशर येर में पेटियम का घाटा 165 फीज़ी बढ़ गया है यह 1490 करोड रुपए से बढ़कर 4969 रुपए हो गया है हलांकि कंपनी की आमदिन में लगातर इजाफा हो रहा है यह 3229 करोड रुपए से बढ़कर 3319 करोड रुपए हो गई है आपको बता दें कि डिज्टल पेमट लीडर पेटियम को गूगल पे और फोन पे से कड़ी टकर मिल रही है पेटियम की पेरेंट कंपनी 197 कम्पनीकेशन है और पेटियम के फाउंडर विजे शेखर शर्मा पेरेंट कंपनी के मैनेजिक डिरेक्टर है कंपनी में उनकी 15.7 फीज़ी हिस्सेदारी है साल 2019 के शुरुआती तीन महीनों के दौरान पेटियम से एक पेंट दो अरब मर्जन ट्रांजेक्शन हुए जो एक क्रोड चादिस लाख रिटेल स्टोर्स के जरिये किये गए अंग्रेजी के बिजनस अखवार एकोनॉमिक टाइम्स की मैं चपी खबर के मताबिक बीते फिनेंशल जियर यानि 2018-19 में कंपनी की आमदनी 3319 क्रोड रही है जबकि वित वर्ष 2 या 17-18 के दौरान 329 क्रोड रुपए थी वहीं अब बात करें पूरे कारोब्यार की तो कॉंसलिडेटर अधार पर कंपनी की आमदनी बढ़कर 4270 क्रोड रुपए हो गई है इसमें पेटियम मनी फॉर म्यूचल फंड इन्वेस्टमेंट पेटियम फिनेंशल सर्विसिस पेटियम एंटर्टेन्मेंट सर्विसिस और अन्य शामिल हैं पेटियम के प्रवक्ता की और से जारी बियान में कहा गया है कि पिछले दो साल से हम देश में डिजिटल पेमर्स को सिस्टम को मजबूत करने के लिए सलाना एक अरब डॉलर का निवेश कर रहे हैं और अगले दो साल के दोरान हम तीन अरब डॉलर का निवेश करेंगे इंडिया डिजिटल पेमर्स के इंफलेशन पॉइंट पर है और पेटियम का पूरा फोकस मर्चंट पेमर्ट की समस्या सुल जाने और उन्हें वित्ति सेवाई मुहिया कराने पर है इस दिशा में हम अगले साल में 20,000 करोड रॉपे निवेश करेंगे